हेलो नमस्ते, मैं साक्षी तिवारी आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल great online academy में। आज मैं यहाँ पर नए रिक्रूटमेंट के बारे में बात करने वाली हूँ। ये रिक्रूटमेंट आई है Assam Rifles ट्रेडमैन। तो सबसे पहले जो पोस्ट का नेम है वो हमारी अनाउंस हुई है ब्रिजेस रोड्स, मतलब ब्रिजेस एंड रोड्स के लिए हुई है, जो कि मेल्स एंड फीमेल के लिए है। इसमें 17 वैकेंसीज हैं। उसके बाद क्लरिकल ग्रेड की है, males and female 287। Religious teacher 9 vacancies हैं। रिलीजियस टीचर जो हमारे होते हैं ना, आचार्य वगैरह होते हैं, उनके लिए होता है। ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन, इनके लिए 729 पोस्ट है, ये तो बहुत ही ज्यादा पोस्ट है। Radio mechanic, radio mechanic 72, armour 48, lab assistant 13, nursing assistant 100, veterinary field assistant 10, आया पैरामेडिकल है इसमें 15 है, और वॉशरमैन ये 80 है। तो ऐसे कुल मिला के 1380 पोस्ट है, ये डायरेक्ट है। और कुछ शायद 100 कुछ जो पोस्ट है वो हमारी है स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू, तो उसको मिला के हमारा टोटल कितना हो जाता है, 1400 समथिंग ऐसे बन जाता है। उसके बाद हम आगे चलते हैं कि इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि एज क्राइटेरिया क्या है। तो इन्होंने एज क्राइटेरिया क्या दिया हुआ है, सब 18 से या तो 23 है या 18 से 25 है। अब हम देख लेते हैं कि 18 से 23 किस किस में। 18 से 23 फर्स्ट हमारा है ब्रिज एंड रोड में है, उसके बाद सेकंड हमारा है 23 armour, lab assistant, lab assistant, nursing assistant और हमारा आया। इन सब के लिए 23 मांगी है। 18 होना चाहिए आपका मिनिमम और मैक्सिमम 23 होना चाहिए। बाकी जो हमारी clerical, religious teacher, operator radio line, radio mechanic, arm sorry armour is also 23, इन सब के लिए 25 है। ये जो हम देख सकते हैं ये हमारा 25 वाला इधर पर बन रहा है और ये ये 25 है एंड this is also 25। अब के इसके बाद बात करते हैं हम इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो सबसे पहले जो मांगा है ब्रिज एंड रोड दोनों में मेल एंड फीमेल के लिए है, and individually must have passed 10th examination from recognised institute of board and also have diploma in civil engineering and bridges. मतलब जिसने भी सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया हुआ है उनके लिए अब वो लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। और साथ में एज क्राइटेरिया भी इन्होंने दिया है कि उसका जो एज है बिलो 18 नहीं होना चाहिए और अबव 23 नहीं होना चाहिए। अब हम क्लर्क की बात करते हैं। And individually must have passed 12th examination from recognised institute और board, also have English typing 35 word per minute and Hindi typing 30 word per minute. ये बहुत ही मतलब आपको बिल्कुल क्वालिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि यदि आप टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई नहीं करोगे ना तो आप एग्जाम में डिस्क्वालीफाई कर जाओगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यदि कोई ऐसा है जो अभी भी टाइपिंग कर सकता है या सीख सकता है, क्योंकि इसकी जो एग्जाम डेट है वो I think in सितंबर में एग्जाम होने वाला है, अभी इसका नोटिफिकेशन आया है जिसमें अप्रैल से इनका मतलब अप्रैल एंड से इनके फॉर्म भरना चालू होंगे। डिटेल नोटिफिकेशन तीस चार को मिलने वाला है। ये सिर्फ अभी कुछ कुछ चीजें इसमें दी हुई थी। ऐसे ही हम रिलीजियस टीचर की बात करेंगे तो individually must have graduated degree with relative subject from recognised university and institution. ये जो होता है इसमें रिलीजियस टीचर में इनका कुछ वेद का ज्ञान और समथिंग लाइक ऐसे होना चाहिए आपको। ये बहुत अच्छी पोस्ट होती है। One of my friend sister, I think I can say sister's husband, वो जो है वो इस वाली पोस्ट पर है और बहुत अच्छा है उनके लिए। मतलब उनको जो फैसिलिटीज मिली हैं, जॉब के साथ जो पर्क्स दिए जा रहे हैं वो सारे बहुत अच्छे दिए गए हैं। तो इस पोस्ट को कोई बिल्कुल भी छोटा वोटा नहीं समझे, ये बहुत अच्छी पोस्ट होती है। बट बात करते हैं हम ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन की। इसमें क्या है, individually must have tenth examination from IIT in related field, means उसको आईटीआई करे होना चाहिए जिसको भी ऑपरेटर एंड रेडियो देना है। उसके बाद individual must pass diploma in related field. अब जैसे हम देख लेंगे कि इनमें armour, lab assistant, nursing staff, nursing assistant है, इन सब में जल्दी जल्दी देखो ना कि सिर्फ टेंथ मांगा है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी बोर्ड से। Veterinary individually passed 12th examination recognized board also have diploma in veterinary science. ये जरूरी है क्योंकि वेटनरी फील्ड में आपको उस चीज का नॉलेज होना बहुत जरूरी है। और एज का तो वही है 18 से 25। आया paramedical and individually have tenth examination, जिसने भी वॉशरमैन और आया है इनका जो भी किया है कि आपको टेंथ एग्जाम पास करना है बस। उसके बाद ये दिया हुआ है कि इसका फिजिकल स्टैंडर्ड्स क्या है, तो सबके लिए अलग-अलग फिजिकल स्टैंडर्ड्स दिए हैं। जैसे मेल के लिए 170 है और फीमेल के लिए 157 है। उसके बाद क्या है, इस वाली जो Assam Rifles वाली है या इस टाइप की जो जॉब्स आती हैं, इसमें यदि आप देखोगे ना तो ये जो हमारे नॉर्थ ईस्ट स्टेट और ये कुछ कुछ जगह हैं इधर Dogra, candidates belongs to the state Assam, Himachal Pradesh and J and K, मतलब ये जो तीन स्टेट हैं इनकी जो कुछ कुछ ट्राइब्स हैं या जहाँ ट्राइब्स या फिर वहां के जो लोग हैं proper, we will not say tribes, उनके लिए ये बहुत रिजर्वेशन मिलता है, मतलब उनके लिए रिलैक्सेशन होता है। तो इनको देखो 165 दिया है और 155 दिया है कि candidate belonging to the scheduled tribe of all the states और यूटी, देखो उनके लिए भी हाइट में हमको रिलैक्सेशन मिला है एज कंपेयर टू अदर। यदि वन सबको 170 दे रहा है तो इनको 162.5 दिया जा रहा है। तो ये सारी चीजें आप देख सकते हो कि कितना ज्यादा मतलब लोगों को वो किया जा रहा है कि आप कैसे इस एग्जाम को दे सकते हो।
उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या है, मतलब Selection Process क्या है। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारा रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, then trade test. Trade test क्या होगा कि जो भी जिस ट्रेड के लिए फॉर्म भरा है वो सारे होना चाहिए, मतलब उनका आपको करना चाहिए, मतलब आपसे उस पर्टिकुलर फील्ड का टेस्ट लिया जाएगा। Then document verification, after that medical examination, then आपका जो होगा फाइनल पोस्टिंग मिलेगी। अब हम देख लेते हैं कि यदि किसी इवेंट में रनिंग है तो उसमें 1.6 किलोमीटर डिस्टेंस आपको कवर करना है, और यदि आपने कवर किया है 7.15, 7.45, 8.15 और 8:30 और 8:30 मिनट्स में किया है, या उसके 8:30 के बाद तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, लेकिन इनको 10 मार्क्स मिलेगा, 8 मार्क्स मिलेगा, 6 मार्क्स और 4 मार्क्स। मतलब आपके, आप जितना ज्यादा टाइम लोगे आपके मार्क्स डिडक्ट होते जाएंगे, ये वाली चीज है। ऐसे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है। उसके बाद हम देख लेते हैं, ये सारा दिया हुआ है कि आपको ब्रॉड जंप करना है, साइकिलिंग करनी है, स्विमिंग करना है, ये कुछ कुछ आना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि ये जो चीजें हैं ये हर जगह वो नहीं होगी कि सारी चीज के लिए कि आपको जैसे आचार्य का फॉर्म भरना है तो उसमें अप्लाई नहीं करेंगी, आपको हो सकता है क्लैरिकल का देना है तो उसमें ये अप्लाई नहीं करेंगी। ये कहीं कहीं मतलब जिस आप फील्ड के लिए फॉर्म भर रहे हो जहां जो भी फिजिकल टेस्ट एप्लीकेबल होगा वो होगा, और जो भी आपका ट्रेड टेस्ट एप्लीकेबल होगा वो होगा, और रिटन टेस्ट भी होगा आपका। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आपका एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहने वाला है। आपका एग्जामिनेशन पैटर्न रहेगा आपको इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और जनरल अवेयरनेस, ये चार सब्जेक्ट आने वाले हैं जो कि मैक्सिमम एग्जाम में आते हैं, और सारे 25-25 मार्क्स के हैं और 25-25 क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो एग्जाम तो आपको मैं बता ही दूंगी कि कैसे क्या करना है सारे में, क्योंकि रीजनिंग और क्वांट तो मैं वैसे भी इसी चैनल पर देख रही हूँ कि कैसे करना है और आपको गाइड कर रही हूँ आराम से। नेक्स्ट हम चलते हैं कि नोटिफिकेशन क्या हुआ है। अब नोटिफिकेशन रिलीज डेट हमारी ट्वेंटी सेकेंड को आया है। एप्लीकेशन स्टार्ट जो कि मैंने बताया 30 अप्रैल को होगा। लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन भी अभी नहीं बताई है, लास्ट डेट फ्री पेमेंट भी नहीं बताई है। सिर्फ मैंने कहीं कहीं ऐसा देखा है कि जो इनका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है वो सितंबर में होगा। तो मेरा बस ये कहना है कि आपके पास बहुत सारा टाइम है पढ़ने के लिए अभी तक, मतलब इस टाइप के जो एग्जाम होते हैं ना इनको आप थोड़ा भी पढ़ के आराम से निकाल सकते हो। तो उस एग्जाम को आप आराम से पढ़ के निकालिए। All the best, thank you very much.